Friends, welcome to my channel learn with kiru. आज हम पढ़ेंगे म्यूचुअल फंड के बारे में कि म्यूचुअल फंड क्या होता है। तो देखो, ये एक टाइप से कहें तो एक इन्वेस्टमेंट व्हीकल होता है, ठीक है, जो क्या करता है कि लोगों से पैसे को कलेक्ट करने, मतलब पूल ऑफ फंड को कलेक्ट करने में और उसको इन्वेस्ट करने में हेल्प करता है, ठीक है। तो देखो, जो म्यूचुअल फंड होता है ना, वो एक गेटवे होता है, ठीक है, जो एंटर करता है बिग कंपनीज में और जो भी ऑर्डिनरी इन्वेस्टर वगैरह होते हैं उनको हेल्प करता है छोटी छोटी इन्वेस्टमेंट वगैरह करने में, ठीक है। तो अगर म्यूचुअल फंड का अगर हम मीनिंग समझे तो क्या होता है, सिंपल वर्ड्स में कहें तो म्यूचुअल फंड क्या करता है कि सेविंग को कलेक्ट करता है छोटे छोटे इन्वेस्टर से, फिर उनको इन्वेस्ट करता है गवर्नमेंट या अदर जो भी कॉर्पोरेट सिक्योरिटीज़ वगैरह होती हैं, और वहाँ से इनकम कलेक्ट करता है किसके फॉर्म में, इंटरेस्ट के फॉर्म में, डिविडेंड की फॉर्म में, ठीक है। और यहाँ तक कि वो कैपिटल गेन वगैरह भी कलेक्ट करता है। तो एक टाइप से कहें तो ये एक ऐसा प्रिंसिपल है कि जो छोटे छोटे ड्रॉप्स होते हैं ना वाटर की, वो एक बड़ा ओशन बना लेती है। मतलब जब बाल्टी में लगातार पानी गिरती रहती है कि एक एक बूंद वो कभी ना कभी तो भरेगी। तो वही बोलता है कि छोटी छोटी अमाउंट में सेविंग कलेक्ट की जाती है, उनको इन्वेस्ट किया जाता है और वहाँ से इनकम वगैरह को जनरेट किया जाता है डिविडेंड इंटरेस्ट वगैरह की फॉर्म में। एक टाइप से कहें तो ये हमें इकोनॉमिक्स ऑफ लार्ज स्केल को इन्वेस्टमेंट को इंजॉय करने में भी हेल्प करता है। कैसे? देखो, एक अगर इंसान एक हज़ार रुपये इन्वेस्ट करेगा तो उससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, लेकिन ए, हर इंसान एक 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 हज़ार रुपये इन्वेस्ट करे तो कितना ज़्यादा पैसा इकट्ठा हो सकता है, ठीक है। तो यही बोल रखा है कि जितने भी फंड्स होते हैं ना, फिर इसके अंतर्गत उनको यूनिट्स में डिवाइड करते हैं, मतलब छोटे छोटे फ्रैक्शन कर दिए जाते हैं जिनको हम यूनिट्स बोलते हैं। जैसे कंपनी के केस में शेयर होता है कि भाई जो उसके टोटल ऑथोराइज कैपिटल होती है उसको वो शेयर्स वगैरह में बांट के चलता है। वैसे ही इसमें जो फंड्स होते हैं उनको वो यूनिट्स में बांट के चलता है इक्वल वैल्यू के, ठीक है। तो इसीलिए जो हर इन्वेस्टर होता है ना, चाहे वो बिग हो स्मॉल हो, ठीक है, तो उसका स्टेक होता है फंड्स में, और वो ना वाइड पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट के फ़ायदे उठा सकता है। वाइड पोर्टफोलियो का मतलब होता है कि एक जगह पे उसका पैसा नहीं लगता, एक इंडस्ट्री में उसका पैसा नहीं लगता, बल्कि अलग अलग जगह पे अलग अलग सिक्योरिटीज़ वगैरह में इन्वेस्ट होता है, जो रिस्क वगैरह को भी डाइवर्सिफाई करके चलता है, ठीक है। तो एक टाइप से कहें तो अगर इसका यही होता है कि ये इन्वेस्ट से स्टार्ट होता है, फंड मैनेजर के पास जाता है, फिर सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट होता है और वहाँ से हमें मिलता है रिटर्न, और वो रिटर्न किसके पास जाता है, दोबारा से इन्वेस्टर। तो ये साइकिल हमारी चलती ही रहती है कि पूल यहाँ से इसके पास गया, इन्होंने सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट किया, यहाँ से हमें रिटर्न जनरेट और ये वापस से इन्वेस्टर के पास चला गया। अब बात आता है म्यूचुअल फंड का स्कोप। तो कहता है कि जो म्यूचुअल फंड है, हम पहले पढ़ चुके हैं कि पूल ऑफ इन्वेस्टर होता है, मतलब बहुत सारे इन्वेस्टर से जो पैसा कलेक्ट कलेक्ट किया जाता है वो होता है, ठीक है। ये कहता है कि म्यूचुअल फंड होता है ना, ये कॉन्ट्रीब्यूट करता है और बेनिफिशरीज होते हैं ना फंड के, मतलब वो सेम क्लास ऑफ पीपल होते हैं एक टाइप से कहें तो। इसमें जो इन्वेस्ट करने वाले होते हैं वो सारे इन्वेस्टर्स होते हैं, ठीक है, उनको यूनिट्स की फॉर्म में वगैरह दिया जाता है। तो देखो ये और म्यूचुअल वर्ड क्यों आ रहा है इसमें, क्योंकि देखो जितने भी लोग होते हैं, जितने भी इन्वेस्टर होते हैं ना, वो खुद से कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं, खुद से अपनी सेविंग वगैरह देते हैं, ठीक है, इसलिए म्यूचुअल बोला जाता है। अगर हम सोचें कि म्यूचुअल फंड के क्या क्या features हो सकते हैं, क्या क्या इसकी विशेषताएं हो सकती है, तो देखो म्यूचुअल फंड क्या होता है, बिलोंग करता है कॉन्ट्रीब्यूशन से, ठीक है, कि जो कॉन्ट्रीब्यूट किया जाता है। और दो ownership of fund lies in the hand of investor, और जो ओनरशिप होती है फंड्स की वो किसके पास होती है, इन्वेस्टर्स के पास, क्योंकि इन्वेस्टर ही तो इन्वेस्ट करके चलते हैं, ठीक है। फिर ये भी पता है कि जितने भी इन्वेस्टर होते हैं वो मैनेजमेंट में खुद से तो पार्ट ले नहीं सकते, इसलिए जो मैनेजमेंट का काम होता है ना वो इन्वेस्टमेंट प्रोफेशनल्स के हाथ में होता है और वो उसके बदले फीस वगैरह चार्ज करते हैं। जो पूल ऑफ फंड होता है ना वो कलेक्ट किया जाता है invested in portfolio of marketable securities, मतलब भाई जो पैसा कलेक्ट किया गया वो कहाँ पे इन्वेस्ट किया जाएगा, जो मार्केटेबल सिक्योरिटीज वगैरह होती है उनमें। फिर जो इन्वेस्टर होता है उसका जो शेयर होता है फंड में उसको यूनिट से दिखाया जाता है, जैसे कंपनी के केस में शेयर्स होते हैं। जो इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो होता है ना म्यूचुअल फंड का, वो क्रिएट किया जाता है फंड्स के ऑब्जेक्टिव के अकॉर्डिंग, ठीक है, भाई किसका क्या ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। फिर आती है इसकी एक डेफिनेशन, तो कहता है कि जो सेबी था ना उसने कहा था कि जो म्यूचुअल फंड होते हैं देखो उसके अंदर तीन पार्टीज होते हैं, तीन पर्सन इन्वॉल्व होते हैं, स्पॉन्सर, ट्रस्ट और ट्रस्टी। उसी के अकॉर्डिंग बताया है कि जो फंड एस्टेब्लिश किया जाता है ना वो in the form of trust होता है, किसके द्वारा, एक स्पॉन्सर के द्वारा, और जो ट्रस्टी होता है ना उसके द्वारा मनी राइज की जाती है जितनी भी पब्लिक यूनिट्स होती है उनको बेच करके, ठीक है। मतलब जैसे भाई यूनिट्स वगैरह थी उनको पब्लिक को बेचेंगे, पब्लिक उनको खरीदेगी तो वहाँ से क्या आएगा, पैसा। तो यही बोल रखा है कि जो फंड है ना उसको एस्टेब्लिश किया जाता है in the form of trust sponsor के द्वारा, और मनी राइज की जाती है ट्रस्टी के द्वारा उनको पब्लिक को बेचकर एक या एक से ज़्यादा स्कीम के अंतर्गत। अलग अलग नहीं, अलग अलग दिए हैं, जैसे यहाँ पे भी दे रखा है एक ऑर्गेनाइजेशन है जो बनाई जाती है इन्वेस्टमेंट ऑफ फंड्स के लिए, ताकि इंडिविजुअल है ना इंडिविजुअल और जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर हैं वो क्या राइज कर सके, रिटर्न वगैरह राइज कर सके, ठीक है, आ, मतलब जो भी उन्होंने पैसा लगाया है उसके बदले में। तो अलग अलग तरीके से हम इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। ये हम पढ़ चुके हैं कि इसमें तीन परसेंट इन्वॉल्व होते हैं, स्पॉन्सर, ट्रस्ट और ट्रस्टी। अगर आपसे कोई पूछ ले कि फंड्स और शेयर में क्या डिफरेंस होता है तो हम क्या बताएंगे कि देखो जो फंड होता है, ठीक है, जो इन्वेस्टमेंट अगर हम इक्विटी शेयर्स में करेंगे तो वो तो एक पर्टिकुलर कंपनी में इन्वेस्ट करेंगे, जबकि जो फंड होते हैं उसमें वो आपके एक किसी इंडस्ट्री, एक कंपनी वगैरह में नहीं लगते, बल्कि लार्ज नंबर ऑफ कंपनीज में इन्वेस्ट होते हैं। दूसरा, जो इक्विटी शेयर में अगर हम इन्वेस्ट करते हैं तो वो एक टूल होता है स्पेकुलेटर के लिए, मतलब जो भी इन्वेस्टर वगैरह होते हैं ना वो स्पेकुलेशन लगा सकते हैं कि भाई शेयर के प्राइस घटेंगे बढ़ेंगे। लेकिन अगर आप म्यूचुअल फंड में लगा रहे हो तो आप वहाँ पे स्पेकुलेशन जैसा कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। एक टाइप से कहें तो म्यूचुअल फंड जीन्यू होते हैं, जबकि जो हमारे शेयर होते हैं वो जीन्यू भी होते हैं और स्पेकुलेटर मतलब जीन्यू इन्वेस्टर भी होते हैं जो रियल में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, और स्पेकुलेटर मतलब जो स्पेकुलेशन वगैरह करते हैं ये उनके लिए भी होते हैं। फिर बात आती है कि भाई origin कहाँ से हुआ है फंड्स का, तो जो origin कंसेप्ट है ना म्यूचुअल फंड की वो बहुत पुराने टाइम से आती है। कॉमर्शियल हिस्ट्री में देखें तो ये कहा जाता है कि जो इजिप्टियन थे या जो पोनिशियंस थे उन्होंने अपने शेयर वगैरह बेचे थे ताकि मतलब अपने रिस्क वगैरह को स्प्रेड कर पाए, वहाँ से रिवेन्यू वगैरह ले पाएँ। लेकिन अगर रियल में देखें तो इसकी जो कंसेप्ट है ना, वो फॉरेन और colonial government trust of London से आई है, जो अठारह सौ अड़सठ में एस्टेब्लिश हुई थी। ठीक है, एक टाइप से कहें तो उसके बाद बहुत सारे क्लोज एंडेड म्यूचुअल फंड वगैरह बने थे यूएस में उन्नीस सौ तीस के अंतर्गत। फिर उसके बाद अलग अलग countries like Europe, Far East, Latin America, इन्होंने भी म्यूचुअल फंड के कंसेप्ट को अपनाया। अगर इंडिया में देखें ना तो इसको 1980 के अकॉर्डिंग इसकी मोमेंटम आई है, मतलब 1980 के दौरान इसको ज़्यादा से ज़्यादा अडोप्ट वगैरह किया गया है। ठीक है, फिर कहता है कि उन्नीस सौ चौंसठ में जो हमारी यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया ने ये पहली थी जिसने मतलब यूनिट्स के उन्नीस सौ चौंसठ मतलब पहला म्यूचुअल फंड हमारे देश में लॉन्च किया था। अब बात आती है टाइप्स ऑफ फंड्स या टाइप क्लासिफिकेशन ऑफ फंड, मतलब म्यूचुअल फंड के क्या क्या टाइप्स है। एक बात है कि जितने भी इन्वेस्टर होते हैं वो अलग अलग डिमांड चाहते हैं, उनके अलग अलग चॉइस होते हैं। ठीक है, तो एक म्यूचुअल फंड से तो उनकी रिक्वायरमेंट्स वगैरह को पूरा नहीं किया जा सकता, इसलिए म्यूचुअल फंड को अलग अलग टाइप में बांटा गया। हमारी बुक में इन्हीं के बारे में दे रखा था, लेकिन कुछ और भी होते हैं। नॉलेज के लिए मैंने उनको लिखा है, जिनको फिर ओवरव्यू में पढ़ेंगे कि अगर ऑपरेशंस के बेस पे देखें तो ये क्लोज एंडेड और ओपन एंडेड होते हैं, और अगर लोकेशन के बेस पे देखें तो डोमेस्टिक ऑफशोर होते हैं, और अगर इन्वेस्टमेंट पैटर्न या यील्ड जितना रिटर्न वगैरह हो रहा है उसके बेस पे देखें तो income fund, growth fund, balance fund, specialised fund, money market, mutual taxation fund होते हैं। बैलेंस फंड को हम कंजर्वेटिव फंड भी बोल सकते हैं। और ओनरशिप के बेस पे पब्लिक सेक्टर फंड और प्राइवेट सेक्टर फंड। देखो अगर आप लोकेशन के बेस पे देखना चाहो तो डोमेस्टिक फंड कौन से होंगे? डोमेस्टिक फंड वो होते हैं जो सेविंग को मोबिलाइज कहाँ से कर रहे हैं, किसी देश की कंट्री के अंदर से, मतलब जहाँ पे इन्वेस्ट किया गया है उसी देश से। मतलब जैसे डोमेस्टिक फंड हमारे लिए होंगे तो इंडिया से ही पैसा राइज करेंगे, ठीक है। और ऑफ शोर जो ऑफ शेयर फंड्स होते हैं वो होते हैं जहाँ पे जो है ना सेविंग वगैरह को, फंड वगैरह को मोबिलाइज करते हैं किसी दूसरी कंट्री से, ठीक है, जहाँ पे इन्वेस्टमेंट वगैरह की गई। एक टाइप से कहते हैं ये फॉरेन सेविंग वगैरह होती है जिसको ये मोबिलाइज करते हैं। फिर अगर आपसे पूछ ले कि पब्लिक सेक्टर या प्राइवेट सेक्टर म्यूचुअल फंड, देखो पब्लिक सेक्टर तो वो हो गया जहाँ पे गवर्नमेंट वगैरह की ओनरशिप होती है, ठीक है। तो ये इसलिए बनाया गया था क्योंकि हमें पता है कि यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया पहली बार आई थी जिसने हमारे देश में फंक्शनिंग वगैरह करना स्टार्ट किया था, तो इसकी ओनरशिप थी बहुत ज़्यादा। इसी को देखते हुए दूसरी जो हमारे देश में अगर म्यूचुअल फंड कंपनी आई थी ना, वो एस बी आई ने एस्टैब्लिश की थी, ठीक है। और फिर भी मोनोपोली वगैरह थी, यूनिट ट्रस्ट होती, इसीलिए कह रखा है कि पब्लिक ने मतलब जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी ना, उसने जितने पब्लिक सेक्टर यूनिट्स वगैरह थी उनको मतलब परमिशन दे दी थी कि भाई आप म्यूचुअल फंड वगैरह एस्टैब्लिश करो, इसीलिए होता है। और प्राइवेट सेक्टर होता है कि भाई जहाँ पे प्राइवेट जो भी सेक्टर होते हैं, प्राइवेट जो भी बॉडीज होते हैं उनकी ओनरशिप होती है, जहाँ पे वो अपनी मतलब यूनिट ट्रस्ट वगैरह एस्टैब्लिश करके फिर पैसा राइज करते हैं। अब बात आती है ऑपरेशंस के बेस पे कौन कौन से टाइप्स ऑफ म्यूचुअल फंड होते हैं। तो देखो एक होता है क्लोज एंडेड और एक होता है ओपन एंडेड। तो देखो क्लोज एंडेड वो होता है जहाँ पे ना पहले से सब कुछ फिक्स होकर चलता है कि ड्यूरेशन कितनी होगी, अमाउंट कितनी होगी, कितने यूनिट्स को डिटरमाइन किया जाए, मतलब कितनी यूनिट्स होगी, जो नंबर ऑफ यूनिट्स वगैरह ऑफर की जाएंगी, ठीक है। एक बार कहता है सब्सक्रिप्शन आ जाता है तो वो भी प्री डिटरमाइंड लेवल तक ही होगा, मतलब पहले से ही होगा कि भाई इतना ही सब्सक्रिप्शन इन्वाइट वगैरह किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद एंट्री इन्वेस्टर की बंद कर दी जाती है। तो एक टाइप से कहते हैं इसमें हर चीज़ फिक्स होती है, ठीक है। फिक्स पीरियड पूरा होने के बाद कहता है कि जो भी अमाउंट थी पूरी की पूरी उसको डिसइन्वेस्ट कर दिया जाता है और फिर जो भी अमाउंट वगैरह मिलती है, रिसीव होती है, रिटर्न वगैरह, उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है अलग अलग यूनिट होल्डर में। तो इसके फीचर यही है कि इसमें जो पीरियड है, टारगेट अमाउंट वगैरह, वो पहले से डेफिनेट फिक्स होती है। एक बार पीरियड वगैरह, टारगेट वगैरह पहुँच जाता है तो उसके बाद इन्वेस्टर उसमें इन्वेस्ट नहीं कर सकते, मतलब दरवाजे बंद हो जाते हैं। फिर उसके बाद वो और यूनिट्स वगैरह परचेज नहीं कर सकते जितने लिमिट्स उसके बाद। जो यूनिट्स होती है पब्लिकली उनको ट्रेड वगैरह किया जाता है स्टॉक एक्सचेंज वगैरह के थ्रू, मतलब पब्लिकली उनको इन्फॉर्म वगैरह किया जाता है। ठीक है, फिर आते हैं हमारे मेन ऑब्जेक्टिव होता है इसका कैपिटल कैपिटल अप्रिशिएट करना, मतलब कैपिटल को बढ़ाना, ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाना, ना कि रेगुलर बेसिस पे नहीं बल्कि लॉन्ग टर्म में। होल फंड को अवेलेबल किया जाता है entire duration of the scheme. ये ना मतलब इस इनको हम ना जैसे भाई ये बोल रखा है जैसे रिडम्पशन होता है तो जब भी रिडम्पशन होता है तो जितनी भी इंटायर इन्वेस्टमेंट होता है वो pertaining to a close ended scheme के अंतर्गत लिक्विडेट की जाती है, प्रोसीड्स की जाती है, फिर उनको उन यूनिट होल्डर में डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। रिडम्पशन होता है कि भाई जब हम उनको रिडीम कर दे वापस से, ठीक है। जो इन्वेस्टर पॉइंट ऑफ व्यू से देखें ना तो ये बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव होते हैं, टैक्स वगैरह को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं क्योंकि कैपिटल अप्रिसिएशन होता है इसमें। अगर मार्केट की कंडीशन फेवरेबल नहीं होते हैं ना तो कहता है कि ये अफेक्ट कर सकते हैं बहुत ज़्यादा इन्वेस्टर्स को, क्योंकि भाई अब इसमें पैसा इतना ज़्यादा लगाते हैं, टाइम पीरियड फिक्स होता है, टैक्स वैसे अट्रैक्ट करते हैं। जनरली जो प्राइस होते हैं ना क्लोज एंडेड स्कीम्स के, वो डिस्काउंट अप टू चालीस परसेंट तक, मतलब जो भी नेट असेट्स वैल्यू होती है उससे चालीस परसेंट कम तक डिस्काउंट वगैरह क्योट किया जाता है। अब आता है ओपन एंडेड, जहाँ पे कुछ फिक्स नहीं होता, जो बिल्कुल ओपन होते हैं, जहाँ पे साइज ऑफ फंड, पीरियड वगैरह कोई भी प्री डिटरमाइंड नहीं होता। जो इन्वेस्टर होते हैं फ्री होते हैं सेल वगैरह खरीदने के लिए, बेचने के लिए, जितना भी वो खरीदना चाहे बेचना चाहे। तो यही है इसके फीचर। फ्लेक्सिबल होता है बिल्कुल, एक इन्वेस्टमेंट कर सकता है, कोई डिस इन्वेस्ट कर मतलब बेच सकता है, कभी भी एंट्री ले सकता है, कभी भी एग्जिट कर सकता है। इनको पब्लिकली भी ट्रेड नहीं किया जा सकता। ये लिक्विडिटी मतलब इंस्टेंट लिक्विडिटी देते हैं, जब भी मन में आए उनको बेचा जा सकता है। मेन ऑब्जेक्टिव है इनकम को जनरेट करना यहाँ पे, ना कि कैपिटल। उसका तो कैपिटल एप्रिसिएशन था, इसका था इनकम जनरेट करना, ठीक है। इनको स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट वगैरह नहीं किया जाता। जनरली जो लिस्टेड प्राइसेस होते हैं वो बहुत ज़्यादा क्लोज होते हैं नेट असेट्स वैल्यू की, ठीक है। फिर जो ये फंड मैनेजर होते हैं बहुत ज़्यादा केयरफुल होते हैं इन इन्वेस्टमेंट को मैनेज करते टाइम। अब बात आती है यील्ड या मतलब रिटर्न के बेस पे देखें तो देखो इनकम फंड, इनकम फंड क्या होंगे, मतलब जो जनरली रेगुलर इनकम पर फोकस करें। इनका नेम ही बता रहा है कि जो जनरेटिंग और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेगुलर इनकम पर फोकस करे पीरियोडिकल बेसिस पर, कि हमें ना मतलब यहाँ पे क्या होता है जो इन्वेस्टर होते हैं वो ज़्यादातर क्यूरियस होते हैं कि भाई हमें अच्छा रिटर्न वगैरह मिले, ठीक है। तो इसीलिए इसमें मेन फोकस होता है रेगुलर और पीरियोडिक रिटर्न पर, ठीक है, कि भाई रेगुलर इनकम मिलती रहे। तो इसके फीचर यही है कि रेगुलर इनकम मान के चलता है पीरियोडिकल इंटरवल पर कि भाई हाफ ईयरली ईयरली मेरे को इतना रिटर्न मिलता ही रहेगा। रेगुलर डिविडेंड वगैरह पे फोकस करके चलता है कि भाई रेगुलरली डिविडेंड मिले, ना कि कैपिटल एप्रिसिएशन पे, ठीक है। जो पैटर्न होता है ना इन्वेस्टमेंट का वो किसकी तरफ होता है, हाई एंड फिक्स इनकम पर, कि भाई मिलती रहे मेरे को इनकम वगैरह रेगुलरली।
It this is best suited to ये ओल्ड और रिटायर्ड पीपल के लिए बहुत अच्छा होता है क्योंकि उन्हें रेगुलर इनकम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, ठीक है। ये शॉर्ट टर्म गेन्स के ऊपर ही फोकस करके चलता है। फिर बात आती है प्योर ग्रोथ फंड्स, मतलब इसमें ग्रोथ पर फोकस किया जाता है ना कि रेगुलर इनकम पर। मतलब इसमें कैपिटल एप्रिसिएशन वगैरह पे ज़्यादा फोकस किया जाता है कि भाई मेरे को लॉन्ग टर्म गेन्स मिले, ठीक है। तो देखो they do not offer regular income पे फोकस नहीं करते, ये कैपिटल एप्रिसिएशन इनका मेन एम होता है, इसलिए इनके नेट टैक्स भी बोल देते हैं या इनको लॉन्ग होल भी बोल देते हैं कि भाई हाँ लंबे पीरियड तक इन्वेस्ट मतलब रिटर्न वगैरह मिलता रहे, ठीक है। तो देखो इसमें बता रखा है ग्रोथ ओरिएंटेड फंड्स का मेन एम होता है कि भाई इन्वेस्टर की जो भी डिमांड वगैरह है कैपिटल एप्रिसिएशन की उसको पूरा करना। ये कौन फॉर्म करते हैं, fund objective by investing the fund पर प्रीडोमिनेंटली, मतलब पहले से ही जो उन्होंने भाई डिटरमाइन वगैरह किया उसके अकॉर्डिंग वो उनको इन्वेस्ट वगैरह करते हैं, ठीक है। ये ट्राई करते हैं कि कैपिटल अप्रिशिएट हो, जो मतलब ज़्यादा ज़्यादा रिस्क लेकर के, ठीक है। और जो फंड होते हैं ना ये डिक्लेयर करते हैं डिविडेंड वगैरह, बट इट्स प्रिंसिपल ऑब्जेक्टिव तो यही है, मतलब ये डिविडेंड वगैरह भी देते हैं लेकिन मेन ऑब्जेक्टिव तो इसका कैपिटल अप्रिशिएशन वगैरह ही होता है। ये ज़्यादातर बेस्ट होता है सैलरीड पीपल वगैरह के लिए जो हाई रिस्क बियरिंग कैपेसिटी वगैरह रखते हैं, ठीक है। तो अब बात है बैलेंस फंड। बैलेंस फंड कौन से होंगे, इनको हम कंजर्वेटिव फंड भी बोल सकते हैं, ठीक है। इनको हम इनकम कम ग्रोथ फंड भी बोल सकते हैं, मतलब अलग अलग नाम से बोल सकते हैं, लेकिन ये कुछ नहीं होता, बल्कि जो हमने अभी पीछे पढ़े हैं ये इनकम फंड और ग्रोथ फंड, ये दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। मतलब इसमें ये इस तरह से इन्वेस्ट करके चलते हैं कि रेगुलर इनकम भी मिले और फ्यूचर में कैपिटल एप्रिसिएशन भी हो, मतलब ये दोनों चीज़ों के ऊपर फोकस करके चलता है, ठीक है। फिर बात आती है स्पेशलाइज्ड फंड। स्पेशलाइज्ड फंड वो होते हैं जो ना मतलब large number of specialised fund वो होते हैं, मतलब जो स्पेशली किसी स्पेशल प्रकार की स्कीम वगैरह में इन्वेस्ट किए जाएं, जो स्पेशल प्रकार के जो लोग वगैरह होते हैं उनके लिए होते हैं, लाइक एज विधु हो गई, पेंशनर्स वगैरह हो गई, वुमेन हो गई, चिल्ड्रन हो गए, मतलब जो स्पेशल जो नीड्स होती है ना स्पेसिफिक कैटेगरी ऑफ पीपल की, उनको पूरा करने के लिए होते हैं। जैसे इसमें example Japan fund, south fund, Korea fund, ऐसे ही कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अलग अलग हो, फर्टिलाइजर, ऑटोमोबाइल, पेट्रोलियम वगैरह, ठीक है। मनी मार्केट म्यूचुअल फंड, मतलब देखो इसका नाम से पता चल रहा है, ठीक है, जो कहता है कि मनी मार्केट म्यूचुअल फंड वो होते हैं जो कि जिनका ऑब्जेक्ट होता है इन्वेस्ट करना मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट में। कहाँ पे इन्वेस्ट करना, मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट में, invest in money market instrument, ठीक है। तो कहता है कि ये जो फंड होते हैं ना basically open ended mutual fund की तरह ही होते हैं, ठीक है, लेकिन इसमें कुछ और भी फीचर होते हैं। एक तो ये हाईली लिक्विड होते हैं, सेफ सिक्योरिटीज़ में ज़्यादा फोकस करते हैं, क्योंकि हमें पता है जो मनी मार्केट होता है ना उसमें रिस्क कम होता है, क्योंकि वो गवर्नमेंट वगैरह के द्वारा कंट्रोल किया जाता है, जैसे कॉमर्शियल पेपर है, बैंकर एक्सेप्टेंस सर्टिफिकेट और डिपॉजिट है, ट्रेजरी बिल वगैरह है, इसीलिए इनको मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट वगैरह बोलते हैं। अगर लगा लो यहाँ पे हम शेयर डिबेंचर बॉन्ड की बात करें तो वो हमारे कैपिटल मार्केट इंस्ट्रूमेंट होते हैं, ठीक है। तो ये हमारा इसका डिफरेंस फिर बता रखा है जो मनी मार्केट जो हमारी कंसेप्ट है ना वो बहुत ज़्यादा नहीं है, आरबीआई ने बहुत ज़्यादा रूल्स रेगुलेशन बना रखे हैं इसके लिए, ताकि इसको ना अच्छे से मैनेज वगैरह किया जा सके, ठीक है। जैसे फ्री जो ये फंड होते हैं बहुत ज़्यादा सेफ होते हैं, लिक्विड होते हैं, फ्रीक्वेंट रियलाइजेशन ऑफ इंटरेस्ट होता है, रिडम्पशन ऑफ फंड हम जल्दी से कर सकते हैं। ये इसका मेन फीचर होता है कि जब भी पैसे की ज़रूरत पड़ो हम इसको आ, मतलब इन्वेस्ट वगैरह करके रिडम रिडीम वगैरह करके पैसे को राइज कर सकते हैं, ठीक है। फिर आते हैं इसमें हमारे टैक्सेशन फंड। तो इसके नाम से पता चल रहा है मतलब जो टैक्स इंसेंटिव प्रोवाइड करें, ठीक है। मतलब एक टाइम से कहते हो कि ग्रोथ ओरिएंटेड फंड होते हैं, ये ऑफर करते हैं टैक्स रिबेट, ठीक है। ये डोमेस्टिक या फॉरेन कैपिटल मार्केट कहीं भी हो सकता है। ये किन के लिए सूटेबल होते हैं, जो सैलरीड पीपल होते हैं, जो टैक्स इंटेंसिव वगैरह लेना चाहते हैं, टैक्स रिबेट वगैरह लेना चाहते हैं किसी भी मंथ में, ठीक है। तो ये वो हो गया। अब आते हैं कुछ अदर प्रकार के क्लासिफिकेशन बता रखे, like as leverage fund. Leverage fund नाम से पता चल रहा है, मतलब ये प्राइमरली क्यों होते हैं कि भाई जो भी हमारे लीवरेज का मतलब होता है कि लिक्विडिटी वगैरह मेंटेन करना। देखो ये फंड को हम ब्रॉड फंड भी बोल सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये प्राइमरी किन का फोकस किस पे होता है कि इंक्रीज करना साइज और वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो। मतलब देखो पैसे नहीं है तो हम क्या करेंगे, उधार लेंगे और उसको इन्वेस्ट करेंगे। अगले हमारे पास कम पैसे थे तो हमें हमारे पोर्टफोलियो का मतलब इन्वेस्टमेंट का साइज बढ़ाना है तो हम उधार लेकर के फिर साइज बढ़ा सकते हैं। तो यही है कि ये ब्रॉड फंड होता है, इसमें मेन फोकस होता है कि भाई पोर्टफोलियो का साइज वगैरह बढ़ाओ, ठीक है। मतलब जब वैल्यू बढ़ जाती है तो अर्निंग कैपेसिटी होगी फंड की, वो भी बढ़ जाएगी। अब इन्वेस्टमेंट ज़्यादा करोगे तो रिटर्न भी अच्छा आएगा, ठीक है। फिर जो भी गेन वगैरह होता है उसको न्यूट्रल वगैरह में बांट दिया जाता है। तो एक टाइप से कहें तो ये जो फंड होता है ना, ये इन्वेस्टेबल फंड बोरोइंग पर ही बेस होता है। मतलब जो भी उधार वगैरह ले करके फिर हम इन्वेस्ट करते हैं, एक टाइप से कहें तो इसका मेन मोटिव होता है कैपिटल एप्रिसिएशन, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा वो आ, कमाने पर ज़्यादा ध्यान देता है, ठीक है। फिर आते हैं ड्यूल फंड्स। ड्यूल फंड मतलब ये क्लोज एंडेड फंड्स की तरह होते हैं, ये सिंगल इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी देते हैं दो अलग अलग प्रकार की, मतलब जो अलग अलग प्रकार के टू टाइप्स ऑफ इन्वेस्टर होते हैं उन्हें, ठीक है। इसका पर्पज़ क्या होता है फॉर इस पर ये है ना, दो टाइप ऑफ इन्वेस्टमेंट स्टॉक बेचते हैं, लाइक इनकम शेयर और कैपिटल शेयर, ठीक है। जो करंट में इनकम चाहते हैं, करंट इन्वेस्टमेंट जो इनकम चाहते हैं वो तो इनकम शेयर को खरीद सकते हैं। मतलब ऐसे इन्वेस्टर जो भाई रेगुलर इनकम चाहते हैं, करंट में इनकम चाहते हैं, वो तो इनकम शेयर को खरीद सकते हैं। और जो ना फ्यूचर में कैपिटल एप्रिसिएशन वगैरह चाहते हैं वो कैपिटल शेयर वगैरह खरीद सकते हैं। तो ड्यूल फंड वो हो गए जो दो प्रकार के हो गए, कैपिटल और income. In index fund, index fund एक टाइप से देखो, देखो इंडेक्स वर्ड आ गया, यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे ना इंडेक्स लेके चलता है, जैसे भाई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स ले लिया, निफ्टी वगैरह ले लिया, सेंसेक्स वगैरह, उनके बेस पे होता है, ठीक है। ये जो स्कीम होती है ना, ये इन्वेस्ट करते हैं सिक्योरिटीज में, जो भी मतलब गाइडलाइंस वगैरह होते हैं, रेगुलेशंस वगैरह, तो उनके अकॉर्डिंग देखो इंडेक्स फंड रेफर करते हैं वो फंड जहाँ पे जो पोर्टफोलियो होता है ना उनको डिजाइन किया था इस तरीके से कि वो रिफ्लेक्ट करे जो भी ब्रॉड बेस्ड मार्केट के इंडेक्स है उनको, लाइक बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है, निफ्टी वगैरह, सेंसेक्स वगैरह उनको, ठीक है। तो इनमें इंडेक्स वगैरह को मतलब अफेक्ट करने के लिए पोर्टफोलियो को इस तरह से डिजाइन वगैरह किया जाता है। फिर आते हैं बॉन्ड फंड। बॉन्ड फंड कौन से होते हैं? बॉन्ड फंड वो होते हैं जहाँ पे फिक्स इनकम सिक्योरिटीज इंक्लूड होते हैं। मतलब देखो बॉन्ड वो होता है कि जहाँ पे ना हमें ना रेगुलर इनकम मिलती है, भाई फिक्स और रेगुलर इनकम मिलेगी, तो ये वो होते हैं जहाँ पे फिक्स्ड और रेगुलर इनकम पर फोकस किया जाता है।
ठीक है, तो यही बोल रखा है कि ये जो फंड होते हैं पोर्टफोलियो कंसिस्ट करते हैं मेनली फिक्स्ड इनकम या रेगुलर इनकम बोल सकते हैं। मेन थ्रस्ट यहाँ पे होता है कि मोस्टली ऑन इनकम पे फोकस करते हैं, ना कि कैपिटल गेन पे, भाई रेगुलर इनकम पे। जबकि एग्रेसिव ग्रोथ बॉन्ड उल्टे होते हैं, ये कैपिटल गेन पे फोकस करते हैं, ना कि इरेगुलर इनकम पे। ये इसका उल्टा हो जाता है बिल्कुल ही। फिर बात आती है ऑफ शोर। ऑफ शोर वही होते हैं कि जो ना नॉन रेजिडेंशियल इन्वेस्टर्स के लिए होते हैं, ठीक है। इन दूसरे शब्दों में कहते हैं source of investment for this fund are from abroad, abroad से होते हैं ये एक टाइप से कहते हैं जो ऑफ शेयर होते हैं ना वैसे ही होते हैं, इसीलिए इनको जो रेगुलेट करने का जो प्रोविजन वगैरह होता है ना फॉरेन कंट्रीज वगैरह डिसाइड करती हैं। फिर आते हैं property fund. For property fund एक टाइप से कहते हैं तो रियल एस्टेट म्यूचुअल फंड होते हैं। ये एक इन्वेस्टमेंट व्हीकल होते हैं जो बाइज करते हैं, डेवलप करते हैं, मैनेज करते हैं, सेल करते हैं रियल एस्टेट, जो भी रियल एस्टेट मतलब होते हैं ना बिजनेस वगैरह होते हैं उनके एसेट्स वगैरह को। इसकी जो इन्वेस्टमेंट होती है उसमें शेयर बॉन्ड वगैरह भी आ जाते हैं कंपनी के, रियल एस्टेट में या मो मॉर्गेज बैक्ड कंपनीज वगैरह में, ठीक है। इसके अंतर्गत कहें तो अप्रूवल लेना पड़ता है department of economic affairs, ministry of finance, RBI वगैरह से। फिर आते हैं fund of funds. Fund of fund scheme होते हैं, एक म्यूचुअल फंड स्कीम होती है जो इन्वेस्ट करती है अदर म्यूचुअल फंड स्कीम, मतलब एक म्यूचुअल फंड स्कीम दूसरी म्यूचुअल फंड स्कीम में इन्वेस्ट करती है। ज़्यादातर ये अब्रॉड वगैरह में ज़्यादा प्रचलित वगैरह है, ठीक है। फिर बात आती है, एक मैंने खुद से लिखा था, मतलब ये हमारी बुक में नहीं दे रखा, लेकिन ज़रूरी होता है कि लोड या नो लोड फंड, इसमें ये होता है कि भाई अगर कोई भी इन्वेस्टर आएगा या जाएगा तो उसकी एंट्री और एग्जिस्ट पर है ना चार्जेस वगैरह लिए जाते हैं, नेट जो एन ए वी होते हैं ना उसकी कुछ परसेंटेज का। फिर आते हैं रियल एस्टेट म्यूचुअल फंड, तो ये वही होते हैं जो इन्वेस्ट करते हैं डायरेक्ट या इनडायरेक्ट इन्वेस्टमेंट किसी रियल एस्टेट प्रॉपर्टी में। फिर होते हैं gold exchange traded fund. Gold exchange traded fund कुछ नहीं होता बल्कि जो एक्सचेंज करते हैं म्यूचुअल फंड जो रिप्रेजेंट करते हैं कुछ यूनिट्स ऑफ गोल्ड, मतलब यहाँ पे एक यूनिट होती है ना गोल्ड की, वो एक ग्राम ऑफ गोल्ड के बराबर होती है, ठीक है। तो यहाँ पे जब हम गोल्ड को ट्रेड करके चले, गोल्ड के बेस पे जब हम इन्वेस्ट वगैरह करते हैं तो वो हमारे गोल्ड बेस्ड म्यूचुअल फंड होते हैं, ठीक है। तो ये हमारे टाइप्स थे, यहाँ पे ख़त्म होते हैं। इससे आगे हम हमारे नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे। तो अगर आपको कोई किसी भी टाइप्स वगैरह में क्लासिफिकेशन में कोई भी कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you.